चलिए आपको बताते हैं बॉलिवुड की वो शादियां जो भले ही नहीं चल पाई मगर ये कपल जब अलग हुए तो इनके तलाग सबसे महंगे रहे बॉलिवुड में अकसर रिष्टित इंपी की खबर आती रहती है हाली में बॉलिवुड अभी ने तुरी मलाहिका रोडा खान अधरवाज खान अलग हो गया है दुन स्टार की 18 साल की शादी खत्म हो गई है उपई की बांदरा फैमिली कोट ने दूनों के तलाग को मंजूरी दे दी है आज हम आपको बॉलिवुड के सबसे महंगे तलागों के बारे में बताने वाले हैं कि तलाग की एवस में किन सीतारों को भारी भर कम खीमत चुकानी पड़ी शारुप के फिल्म दिल से के गाने चहिया चहिया से पॉली रोप पच्छाने वाली एक्ट्रस मलाइका की लव स्टोरी काफी रोमान चिक रही दरसल मलाइका और अरबाज एक दूसरे को काफी पसंद करते थे आज साल एक दूसरे को डेट करने के बाद दोनों ने साल 1998 में शादी कर ली थी दोनों के भी सब कुछ सही चल रहा था लेकिन अच्छानक 2016 में मलाइका का नाम अरजुन के साथ जुडने लगा इसके बाद से अरबाज और मलाइका के वीच दूरिया बढ़ने लगी और आखिरकार 2017 में दोनों ने तलाक ले हुआ वही तलाक के बाद मलाइका ने अरबाज से एलिमनी के रूप में 15 कड़ो रूपए की मांग कर दी इसे देने के लिए अरबाज ने भी हां कर दिया अब मलाइका अरबाज से अलग रहती है और अक्सर अरजुन कपूर के साथ देखी जाती है वालिवुड के हैंसम एक्टर रितिक रोशन और उनकी पतली सुजैन की तलाकी खबरे तो शायद आपने सुना ही होगा लेकिन क्या आपको पता है कि सुजैन से अलग होने के लिए रितिक को एलमनी के तौर पर कितनी रकम देने पड़ी चलिए तो वो हम आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले जान लीजिए दोनों के बारे में कुछ और खास बाते हैं दरसल रितिक और सुजैन की शादी 2000 में हुई थी और साल 2014 में दोनों अलग ही हो गए दोनों के दो बच्चे रेहान और रिदान हैं उनके वीच तलाख होने का कारण तो पता नहीं चल पाया है लेकिन सुजैन ने रितिक से अलग होने के लिए एलमनी के तौर पर 400 करो रुपे की मांगी थी और रितिक ने 380 करोड दिये थे वैसे भले ही दोनों अलग हो गए हैं लेकिन आज भी दोनों एक साथ टाइम स्पेंड करते देखे जाते हैं और ख़र्दे ये भी आ रही थी कि दोनों फिर से शादी करने वाले हैं अमीर खान बॉलिवुड के एक ऐसे अक्टर हैं जो अपनी हर फिल्म के लिए जी जान से महनत करते हैं और हर बार एक नए अंदाज में नजर आते हैं अमीर खान और रिना तता ने अपने माता पिता की मरजी के खिलाफ जाकर 1986 में शादी कर ली थी लेकिन दोनों के रिस्ते की गाड़ी जादा दिन तक नहीं चल पाई और 2002 में दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया था तलाग के बाद अमीर ने रिना को एलिमनी की किम्मत करीबन 50 करोड रुपे दी थी उसके बाद अमीर ने किरन राउ से शादी कर ली और दोनों अपने लाइफ में बेहत ही खुश है वालिवुट की छोटे नवाफ बोले तो सैफ अली खान दरसल सैफ का दिल अपने से 12 सार बड़ी अक्ट्रस अमरिता पर आ गया था इसके बाद सैफ ने 1991 में अमरिता से शादी कर ली थी दोनों के दो बच्चे सारा और इब्राहिम भी है लेकिन दोनों की शादी भी लंबे समय तक नहीं चल पाई और साल 2004 में सैफ और अमरिता अलग हो गया अमरिता ने सैफ से एलमनी के तौर पर 7 करोर रुपे की मांग की थी लेकिन सैफ ने ठाई करोर रुपे ही दिये इसके अलावा सैफ ने अपना बंगला भी अमरिता और बच्चों के नाम कर दिया सैफ ने करीना से शादी कर ली बॉलिवट की खुबसूरत अक्ट्रिस करिश्मा कपूर ने साल 2003 में बिजनेसमेन संजय कपूर से लव मैरिज की थी इन दोनों की शादी शुदा जिंदगी में काफी प्रॉबलम चल रहे थे जिसके बाद दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया करिश्मा ने तलाग के बाद 7 करोर रुपे की मांग की थी और संजय कपूर को ये रकम एलिमनी के रूप में करिश्मा को देना पड़ा संजय ने पहली बिबी की मौत के बाद रिया पिल्ले से दूसरी शादी साद 1998 में कर ली थी लेकि ये शादी काम्याब नहीं रही संजय बेशक रिया से बेहत प्यार करते थे लेकिन रिया का टैनिस स्टार लियेंडर पेस से अफ़ेर इन दोनों के तलाक की वज़ा बन गई और संजय ने एलिमनी के रूप में शानदार बंगला और गाड़ी तो रिया के नाम किया ही साथ ही आठ करोर रुपे भी देने पड़े